पूरा एपिसोड देखने के लिए सुनी ले वैब डाउनलोड करें अम सोरी अम सोरी ने हलो को उस पहलेवी गुलाटी को फोन को और कहो के विकरांतरस्तों कि उसका केस रड़ेगा हुं निखिल जैसेंग्ए तू तो अब गया तेरा गुरूर अब विक्रांत रस्तों की तोड़ेगा, जिस्ट वेटिंग मुच्छ समझ में नहीं आ रहा है ये रस्तों की मेरी तरफ से केस लड़ने के लिए तयार कैसे हो गया, वो तो निखिल की तरफ से था अरे उसके असिस्टन का सामने से फोन आया, वो सकता है अब वो ये सोच रहा हो कि तुम सही हो और तुमारा केस सही ड़ेक्शन हो जा रहा है वो तो है ही, चलो किसी को तो समझ में आया अरे आये आये, कैसे हैं आप लोग, प्लीज, प्लीज, बैठिये चाय थंडा अपको किसी ने पूछा? अरे, सुजीत So, how are you guys? अरभई, क्लाइंट्स के लिए कुछ चाय थंडा वगरा लेकर आओ, कुछ समोसे वगरा लेकर आओ ये बताइए, चाय कैसी लेंगे अब, अधरक्त वाली, मसाले वाली या नॉमल चाय? नहीं, नहीं, कुछ नहीं चलिए, एक काम करो, सारी ले आओ, बैज इसको जो पसंद होगी वो ले लेंगे और हाँ, वो नेतराम वाले नम्कीन भी लेंगे ना भई, हमारे मेरेट का मशूर है, आपने तो चकही होगा आप, मुझे नोटी सर्फ करने वाले थी, फिर क्या हुआ ये सब? भई, हमारे देश में कई सारे एक्जैमपल्स है, जदा दूर जाने की जुरूत नहीं है ये बताएए के महा भारत क्यों ही थी, द्रॉप दिकियों ये से तो किशन जी ने क्या किया? सच का साथ देने के लिए वो सार्थी बने थे अरजुन के इसी तरह से मैं आपका साथ देना चाहता हूँ, आपका सच का साथ देना चाहता हूँ ये लड़ाई आप किस सच की है? और निखिल जैसिंग के साथ I wasn't comfortable सिंगल मैन, पैसे की कुई कमी नहीं है, किसी चीज़ की कमी नहीं है वो कैस समझ रहा है कि यहां मेरटना आकर वो पैसे फेक कर अपने बच्चों को ले जाएगा? उस दिन जब मैं आपसे मिला, तो मुझे रेलाईज हुआ, आपकी स्ट्रगल में ही आपका सच है और आपकी ताकत है इसलिए मैं आपका केस लड़ूँगा और आपका साथ दूँगा पलवी जी, मैं भी एक पेरेंट हूँ अविरा मुझे कोई चीन लेए, मैं सोच भी निसकता आपके और आपके बच्चों के स्थाथ बहुत अनफेर हुआ है, लेकिन मैं होने नहीं दूँगा आगे आँ, च्रस्ट में अविरा और गगण दौनों ही बच्पन के दोस्त हैं अविरा के थुरू ही मैंने देखा कि आपने अपने बच्चों कितनी अच्छी परविरिश और अब्रिंग दी है थैंक्यो रस्तोगे जी आप अगर ये केस ले लेंगे तो अच्छा ही होगा भेर एक्सेलेंट, तो चलिए, फिर काम की बात करते हैं, आइए सुधिप, शाम को विजब प्रीश, आईए पलीजी सुपलीविजी, निखिल जैसिंग के जवानी के दिन तो काफी रंगीन रहोंगा हाँ इसका केस से क्या मतलब है? आपको पता नहीं, मतलब मुझे पता नहीं, मैंने देखा नहीं नोर्स लेलो, बट गया आप थी नहीं न इतना साल, तो आपको पता नहीं होगा आप बताये रंवीर जी ये आपके साथ तो कहीं पेकशेग लगाए होंगे, हाँ, man to man चुर्स मान चुर्स हाँ, एक बार घर पे? नहीं, कैफे में जहा हम काम करते थे ओ, तो काम के वक्त शराव एक्सिलन्ट नोट करो रस्तोवी जी, काम के वक्त नहीं, मतलब जब काम खतम हो गया था, कैफे बंग कर दिया था तब की बात शोर्शर पर ये, आप ये सब क्यों पुछ रहे हैं? इसका इस केस से क्या कनेक्शन है? हर चीज कनेक्टेड होती है परलेवी जी ये बदाएए कि क्या आपका बेटा एफेय में अपनी मरदी से काम करता है आ राजी तो नहीं थी मैं लेकिन इससे पहले मुझे पता चले बादल को हायर कर लिया था निखिलने मतलब कि आपका बेटा जो इतने सालों से आपकी देख रेक में था अचानक से उसके फादर ने आके उसे अपनी तरफ करना शुरू कर दिया हाँ निखिल में है वो बात किसी को भी अपनी तरफ कर सकता है वो जानता था बादल शेफ बनना चाहता है वो जानता था वो मना नहीं करेगा उसका सपना था आफ्टर रॉल लेकिन जब बादल पर बहुत प्रेशर आने लगा तो फिर मैं चुप नहीं रही हालो मा, मा या पर एक प्रॉब्लम हो गई है मा, मा कोई मुझे पका फसादी की कोशिश कर रहा है मा, सारा काना किसी ने, मा, सब कुछ उलट उलट हो गया प्रेशर कैस था प्रेशर मतलब ऐसा कुछ नहीं लेकिन एक बार फूद क्रिटिक्स आये थे रेस्टराण की ओपनिंग पार फूद टेस्टिंग के लिए तब निखिल ने उस इवेंट की पूरी जिम्मेदारी बादल डाल दी और बादल ने जो कुछ बनाया था वो सारा खाना खराब हो गया था खाना खराब हो गया या कर दिया गया कर दंदेने वाले कर रे खाटा और मेरे बेटी का कार बीगारने के लिए तुमने खाने में यह मिक्स कर दिया था इंडिया में कहावत जनम देने फाले से पांने वाला पड़ना बड़ा होता है वह बहुँ मैंन Columba जानती लेकिन इतना पता है कि सारा खाना खराब हो गया था उसे काना खराब हुआ फिर भी निखिल एक्सपेक्ट कर रहा था कि बादल अकेले सब कुछ नए सिरे से करें सब कुछ ठीक करें वो भी कम समय में अब पिना एक्सपरियंस के बादल के लिए यह आसान नहीं था तो वो बहुत घबरा गया वोरी उसके बाद बादन ने सब फिक्स कर दिया था हम सब ने मिलके फिर कोई प्रॉब्लेम नहीं थी और बस लेकिन मुझे समझ में नहीं हारा है सर यह सब किस लिए इसका कनेक्शन क्या है मैंने कहा लो सब कुछ कनेक्टेड होता है जिसके बारे में केस लड़ा जाता है उसके जाना ज़रूरी है, यह हमारी नॉलेज के लिए है, इसे यह बताईए है, कि निखिल के खरीदे हुए कैफे में आपका बेटा जो काम करता है, उसकी एज क्या है? सत्रा साल. हम, एक्सिलेंट, नोट करो. रस्तोगी जी, मैं एक बात कहना चाहती हूँ आपसे, मैं और निखिल हस्बंड वाइफ थे, आज निखिल कुछ हो ना हो, लेकिन मेरे बच्चों का बाप है, मैं अपने बच्चों की कस्टड़ी जाहती हूँ, निखिल की बदनामी नहीं, अगर आप सोच रहे हैं कि इस तर और एक बात, मैं और पलवी, मतलब हम दोनों शादी कर रहे हैं